तो आखिरकार Cobra Kai का Season 5 रिलीज हो जाता है नेटफ्लिक्स के ओटीटी प्लेटफॉर्म पर। इस सीजन में यानी Season 5 के अंदर टोटल 10 episodes हैं। जिन्होंने Cobra Kai के बारे में बिल्कुल भी नहीं सुन रखा उनको छोटा सा एक ब्रीफ इंट्रो दे देता हूँ। Cobra Kai दरअसल ऐसे समझो कराटे सिखाने वाला एक कोचिंग सेंटर है जिसको डोजो कहते हैं। अब इस डोजो के अंदर बच्चों के अंदर गुस्सा भरा जाता है, नफरत भरी जाती है, किसी के ऊपर रहम मत करो, ऐसी ऐसी गलत चीजें बच्चों को सिखाई जाती हैं। अब इस Cobra Kai को रोकने के लिए दूसरा डोजो या फिर कहें कि दूसरा कराटे कोचिंग सेंटर सामने आता है जिसका नाम होता है मियागी-डो। अब इन दोनों के बीच में एक तरीके से कंपटीशन स्टार्ट हो जाता है। मियागी-डो Cobra Kai को बंद करवाना चाहता है। इससे ज्यादा जानना चाहते हो तो मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूं Cobra Kai के ऊपर ही, तो जाकर आप वो देख सकते हैं। और ज़्यादा बेटर रहेगा कि आप सीजन 1 से स्टार्ट कर लीजिए इस सीरीज को देखना। खैर Season 5 पर फोकस करते हैं, जहां पर हमें सीजन 4 में All Valley Tournament देखने को मिला था जिसके अंदर मियागी-डो की हार हो जाती है, Cobra Kai जीत जाता है, सिल्वर पूरी जगह मतलब कि वैली के अंदर हर जगह अपने जो जो ये डोजो है उनको ओपन करने लग जाता है। Miguel जो है अपने पिता को ढूंढने निकल जाता है, रोबी और उसके जो पिता हैं जॉनी वो Miguel को ढूंढने निकल पड़ते हैं और टीनेजर्स के बीच में वही तनाव सी सिचुएशन आ जाती है कि अब क्या करें। ये सारी चीज़ें हमें सीजन 4 के एंडिंग में देखने को मिलती हैं। Season 5 की शुरुआत वहीं से होती है, जो काफ़ी अच्छी बात है क्योंकि हमें कोई गैप महसूस नहीं होता, यार वो चीज़ें कहाँ गई, वो कब कनेक्ट करेंगे, ऐसा नहीं है। स्टार्टिंग वहीं से होती है जहां पर सीजन 4 की एंडिंग होती है, जो मुझे काफी ज्यादा पसंद आया। Cobra Kai को रोकने के लिए लरूसो अपने दोस्त जापानी दोस्त को ले आता है, जॉनी अपनी लाइफ में मस्त है और इधर Cobra Kai का जो मालिक बन के बैठा है सिल्वर, वो Cobra Kai को पूरी वैली के अंदर या फिर कहें कि हर जगह वो फैलाने के लिए तैयार बैठा है। और जिस तरीके से इसमें उसने जो मार्केटिंग अपनाई है वो वास्तव में कमाल की है। अब ये तीनों मिलकर यानी कि जो लरूसो है, जो जॉनी है और जो इनका जापानी दोस्त है, वो तीन ये तीनों मिलकर कैसे सिल्वर यानी कि जो Cobra Kai है इसको रोकते हैं, इन तमाम बातों की जो जवाब है वो आप लोगों को इस सीजन में मिल जाएंगे, डेफिनेटली मिलने वाले हैं। आपको नेक्स्ट सीजन का वेट नहीं करना पड़ेगा। और जहां तक ये Season 5 मैंने देखा, इसकी एंडिंग जैसे मुझे देखने को मिली, मुझे लगता है कि यार अब इसके बाद कोई भी सीजन नहीं आएगा, ऐसा मुझे फील हुआ। शायद आ भी सकता है, लेकिन एंडिंग इसके अंदर हो जाती है, आपको सारे सवालों के जवाब इसके अंदर मिल जाते हैं। और जैसा कि मैंने अपनी पुरानी वीडियो जो Cobra Kai के ऊपर मैंने बनाई थी उसमें मैंने कहा था कि इस सीरीज के अंदर कैसे करेक्टर डेवलपमेंट हमें देखने को मिलता है, बहुत बढ़िया तरीके से करेक्टर डेवलपमेंट किया गया है। हम हर एक करेक्टर से कनेक्ट हो पाते हैं, उसकी स्टोरी को हम जान पाते हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ एक ही करेक्टर के ऊपर फोकस किया गया है, बिल्कुल भी नहीं। यहाँ पर हर एक करेक्टर को बहुत अच्छे से हमारे सामने रिप्रेजेंट किया गया है। वैसे ही कहानी के ऊपर बहुत अच्छे से वर्क किया गया है। Season 5 देखिए, एक जो लय बना हुआ था इस सीरीज का, इसमें जो हमें कहानी देखने को मिल रही थी Season 5 में बहुत बढ़िया तरीके से हमारे सामने वो चीज़ें रखी जाती हैं। कहीं पर भी ऐसा नहीं है कि उसे कम कर दिया गया इसमें, बल्कि और ज़्यादा चीज़ों को बहुत बढ़िया तरीके से मतलब हमारे सामने रखा गया है। चाहे वो आप Action की बात कर लो, चाहे इमोशन की बात कर लो, चाहे वो Drama की बात कर लो, Season 5 के अंदर आपको बहुत सारी चीज़ों का एक तालमेल मिलता है जो मतलब आपको बोर नहीं होने देता। शुरू से लेकर आखिर तक आप इस सीज़न के साथ कनेक्ट रहते हैं। और सच कहूँ, मुझे इस पूरी सीरीज के दौरान जो सबसे बढ़िया करैक्टर लगा, जो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया, वो है सिल्वर का करैक्टर। हाँ, शुरुआती सीजन के अंदर सिल्वर नहीं था, लेकिन जो Season 5 के अंदर जो मैंने इस बंदे का स्टाइल देखा है, भाई साहब कमाल का है। जैसे इसका वे ऑफ टॉकिंग है, चलना है, बात कर, मतलब बहुत ज़बरदस्त यार, मुझे बहुत बढ़िया वो करैक्टर लगा। हाँ, इसने नेगेटिव प्ले किया है, लेकिन बावजूद उसके मुझे वो बहुत पसंद आया। Season 5 के हर सीन के साथ आप रिलेट कर पाएंगे, उससे कनेक्ट हो पाएंगे। जो टीनेजर्स हैं उनकी फाइट के साथ साथ जो अडल्ट हैं, जो बड़े लोग हैं, उनकी भी फाइट आप लोगों को देखने को मिलने वाली है। तो मैंने कहा ना, Season 5 के अंदर आपको बहुत सारी चीज़ों का तालमेल बहुत बढ़िया तरीके से रखा गया। मतलब Action भी है, इमोशन भी है, Drama भी है, दोस्ती भी है, प्यार भी है, सारी चीज़ें आपके सामने बहुत खूबसूरती से रखी गई हैं, जिसको देखकर ऐसा लगता है कि यार दिल गार्डन गार्डन हो गया। और सच में ये सीरीज़ एक अलग जगह बना लेती है हमारे दिल के अंदर। तो मेरी तरफ से इस सीज़न को या फिर कहेंगे इस इंटायर सीरीज़ को मैं देना चाहूँगा 9 आउट ऑफ 10। अगर आप लोगों ने ये सीरीज़ देखी है या फिर Season 5 देखा है तो कमेंट करना कि आप लोगों को कैसी लगी। और आपने कुछ भी नहीं देखा तो एटलीस्ट सीज़न 1 का फर्स्ट एपिसोड देखिए, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।